गुलिये लाडली लालकी करते हो कि हम भी कुछ हैं अले क्या हो तुछ और अभी यह श्रीट छूट जाएगा उसके बाद फिर पुत्ता बनना पड़े कि बिल्ली की गधा की पेड़ की पतन की तोहर जाओ तब तुमसे हम बात करें क्यों जी ऐ नीम के पेड़ तुम वो डीलिट प्रोफेसर वही थे ना पिछले जन्म में हमने कहा ताइसर किसरण में चलो दीनता लाओ जब तुमने कहा सा हम ऐसे अंधविस्वादी नहीं है डीलिट है अब क्या हाल है दीन के पेड़बले हो हाँ जी हो गल्टी हो गई उसके में पता नहीं क्या दिमाग खराब था आंकार में प्रूबे हुए थे श्यामसंदर के आगे भी दीन नहीं बन सकती दीनता के बिना साधना नहीं हो सकती कोई बिंजाइश नहीं एक बेंकत नाथ नाम के महापुरुष हुए है वह बेंकत नाथ इश्वर की ओर जब चलने लगे बड़े आज़िये थे और जोरदार आगे बड़े तो तमाम बिरोध हुआ सभी महापुरुष्यों के प्रति होता है तो उनके बिरोधियों ने उनके आश्रम के गेट पर एक जूते की माला बना करता हुए नशे में तो जलता ही है उनके शिर में लगेगी तो हम लोग हम सेंगे हाहाहा जूता शिर में लग रहा है तुमारे वह अपना बाहर से भी तर नेक्ट्रेल्टी में जा रहे तो जूते की मालाच लटका रखा था मक्तारों ने नास्तिकों ने वोश्वर में लगी वह देखा और हस्ने लगी आप लोग दूर खड़े देख रहे थी जिन्होंने नातक दिया था कि गुस्ते में आएगे फील को देख कर हस्ने लगे हो कहते हैं तरमा वलंब लेते हैं कुछ लोग ज्ञानमार का वलंब लेते हैं अभयम तुहर दासा नाम पादरक्षा वलंब लेते हैं और हम तो भगमान के जो दास है उनका जो पादरक्ष है जूता सवभात किसे हम तो मिल गया हम तरह दिशी से काम बन जाएगा हम जो कर्म ज्ञान भक्ति के चक्तर में पढ़ें अब बिरोधी लोग देखें जी जी देकर असराव करता बयम तुहर दासा नाम पादरक्षा वलंब लेते हैं यह आजर्श है इश्वर प्राप्ति की जिसको भूखो ऐसे बनना पड़ेगा शुकराज यह बहुत बड़े हुए ब्लास पर आप दोगर नाम चुना होगा शुकराज की बीवी बड़ी तेख किमागती है बड़ी तेख काली कलोट तो उसके लिए खिलवार था दिनवर मैं यह नहीं कह रहा हूं सब देवियां की होती है मैं सुकराज की बात कर रहा हुए तो काली कलोट खुब किया उसने पहले वो हस्ते रहे अपना सुकराज को कि वो जानते थे कि इसमें तिन गुण कारोग लग गया है तो कैजी को सोफना है तो पर इजान हो रहे अपने आप दिला मुझे